हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Q garden Patna में। तो आज का ये वीडियो होगा कि वो अप्रैल में हम कौन सी सब्ज़ी नहीं लगाएँ। सब लोग तो वीडियो बनाते ही हैं लगाने का, बट मैं आपको सजेस्ट करना चाहती हूँ कि इन कुछ सब्जियों को आप अप्रैल महीने में बिल्कुल ना लगाएँ। लगाने पे आपका सिर्फ टाइम ही वेस्ट होगा और पैसे भी बर्बाद होंगे। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कद्दू से। कद्दू लोग जो यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं कि अप्रैल में ये सब्जियां लगाएं और इस तरह से फ्रूटिंग
दिखाकर बोलते हैं।
कद्दू हो गया, करेला हो गया और नेनुआ हो गया, ये तीन सब्जियां जो दिखा दिखा कर बताते हैं लगाने के लिए। तो हम लोग तो जब सब्जियां नहीं लगाए रहते हैं तो मेरा भी मन करता है कि हम सब्जी लगा लें, बट क्या ये सही है? अगर हम अप्रैल में सब्जी को लगाएंगे तो क्या आपके यहाँ तो फ्रूटिंग हो रही है, मेरे यहाँ भी अप्रैल का ये फर्स्ट वीक है और फ्रूटिंग हो रही है, हम हार्वेस्टिंग ले रहे हैं। पर आप लोग जब इस बीज को लगाएंगे तो ये फ्रूटिंग होगी? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है और मैं इसका आंसर इसलिए मैं इस वीडियो को बना रही हूँ और बताना भी चाहती हूँ कि हम सब सब्जियाँ तो लगाते ही हैं, पर जो लोग बोलते हैं अप्रैल में सब्जियाँ लगाएं, वो बीज जो आती है वो गर्मा सब्जी की बीज होती है और वो बीज जो है एक वो आप फरवरी से लेकर मार्च तक लगाएं या अप्रैल में लगाएं या फिर जून में लगाएं, वो गर्मा सब्जी की ही बीजें हैं। अगर सही समय का आप ध्यान नहीं रखिएगा और कहिएगा कि हम छत पे बागवानी करें और अप्रैल में सब्जियां लगाएं तो ये संभव नहीं है। इसलिए संभव, अब तो ये भी क्वेश्चन है कि भाई क्यों नहीं है, लोग तो लगा रहे हैं। लोग कहने और करने में बहुत फ़र्क होता है। जब प्रैक्टिकली बोलना है तो हम तो बोल दिए, वीडियो शूट करना है हम कहीं से एडिट करके वीडियो शूट कर दिए, लेकिन बोलने और करने में काफ़ी अंतर आ जाता है। तो इस चीज़ को समझिए, जिस बीज को हम फरवरी में लगाने का टाइम है, फरवरी से लेकर के मार्च तक लगाने का टाइम है, उस बीज को हम अगर अप्रैल में लगाएंगे, पंद्रह अप्रैल सपोज डेट लोग बोलते हैं पहले लगा ले, तो सोचिए जब अप्रैल में हम फ्रूटिंग ले रहे हैं उस समय उस बीज को हम ए, लगाएंगे तो क्या वो बीज जो है पौधे का रूप धारण करेगी? अगर खाद देकर या किसी तरह अगर वो पौधे का रूप धारण कर ली तो जितनी बेलें जो हम फरवरी मार्च में मौसम थोड़ा ठंडा रहता है तो जितनी उसकी विकास होगी उतनी विकास तो अप्रैल में होगी नहीं, क्योंकि इतनी जो हीट वेव चलती है और हम सब्जियां तो छत पे लगाते हैं, तो छत पे जो सब्जी लगेगी और हीट वेव चलेगा, नीचे से उसको छत से हीट मिलेगी, लू के द्वारा हीट मिलेगी, तो पौधे को सरवाइव करना भी तो चाहिए। लगाने से और बीज डालने से सिर्फ मतलब नहीं होता है इन सब चीज़ों का। तो अगर सरवाइव सपोज डेट कर भी गया है तो जो फ्रूट जिस बीज का टाइम है फ्रूट देने का, वो बीज आपको तो फ्रूटिंग बनाने में अपना लगाने लगेगा समय। अगर जैसे ही वो फ्रूट बनाएगा तो वो बेल वहीं पे पीला होकर मर जाएगा। तो इस चीज़ को आप ध्यान से समझ लीजिए और कभी भी बेलदार सब्जियां हो गई, कद्दू हो गया, करेला हो गया, नेनुआ हो गया, टमाटर हो गया। टमाटर भी खास करके गम, गर्मा के जो भी टमाटर हैं वो फरवरी में लग जाते हैं, फरवरी के फर्स्ट वीक में ही लग जाते हैं। तो इन सब चीज़ों से बचिए और सही समय पर सही सब्जियां का बीज डालकर हमारी तरह अप्रैल में ही आप हार्वेस्टिंग लीजिए। हाँ, कुछ सब्जियां यहाँ पे है जो आप अप्रैल में लगा सकते हैं, जैसे बैंगन हो गया, भिंडी हो गई, या फिर आप साग में कोई भी साग, लाल साग, पालक साग हो गया, धनिया हो गया, मिर्च हो गया, ये सब सब्जियां आप लगा सकते हैं और ले सकते हैं। बट भिंडी में भी क्वेश्चन मार्क्स है, मैं उसका सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, क्योंकि भिंडी को जमने में और फ्रूटिंग लेने में भी समय, छोटे पौधे अगर आप बचा लेते हैं तो वो बरसात तक फ्रूटिंग देगी, तो ये आपके ऊपर है। लेकिन बेलदार सब्जियों में कोई भी ये नहीं है कि आप उस सब्जियों को लगा सकते हैं और हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। तो आप अपनी सब्जियों को लास्ट फरवरी से लेकर के आप चाहे तो फर मार्च के फर्स्ट वीक तक हार्डली लगा लें और हार्वेस्टिंग का वीडियो बनाएं और हार्वेस्ट करें सब्जियां। तो चलिए मैं वीडियो को अब यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलें। हमारे चैनल को भी जल्दी से सब्सक्राइब कर ले। तब तक के लिए बाय, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.